हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आप सभी के लिए इन्फिनिक्स और रियलमी के दो स्मार्टफोन्स लेकर आया हूं जिनका कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है। पहला तो दोस्तों Realme 8i है रियलमी की तरफ से, जो बिल्कुल बेस्ट चल रहा था मार्केट में, लेकिन इन्फिनिक्स ने और लेटेस्ट फ़ोन लॉन्च कर दिया Note 11, इससे भी 2000 कम कीमत में 12000 का। तो दोस्तों दोनों में कंपैरिजन करके देखते हैं बेस्ट कौन सा है। बैक पे ये सारी स्पेसिफिकेशंस मिल जाती हैं बॉक्स के ऊपर आपको। रेट लिखा हुआ है 16,000 का दोस्तों Realme 8i पे, लेकिन ये 14,000 का आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, 14,000 का। और दोस्तों इन्फिनिक्स का Note 11 पे 15,000 का रेट है, लेकिन ये आपको 12,000 में भी मिल जाएगा इंट्रोडक्टरी प्राइस पे। तो दोनों में 2,000 का फ़र्क है। चलिए देखते हैं Realme 8i के साथ आपको क्या क्या दिया गया है। दोस्तों सबसे पहले तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं एक मिनी बॉक्स मिलता है, जिसमें लगा हुआ है सबसे पहले एक सिम इजेक्टर टूल, इसके अंदर कुछ यूज़र मैनुअल हैं और एक कवर है, थोड़ा ग्रे कलर में है, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे कंपैरिजन करके कि इसका डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया है। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको ये टाइप सी केबल दी गई है, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों सही हैं। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, इसकी दोस्तों बिल्ड क्वालिटी आपको नॉर्मल मिलती है और ये एक 18 वॉट का चार्जर है, चार्जर फास्ट है 18 वॉट का। तो दोस्तों ये सारा सामान तो आपको मिलता है Realme 8i के साथ 14,000 में, 14,000 में। चलिए देखते हैं अगर आप 2,000 कम खर्च करते हैं इन्फिनिक्स के Note 11 के साथ क्या क्या दिया गया है 12,000 में। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको मिल जाता है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं कवर दिया गया है बहुत बढ़िया क्वालिटी का ब्लैक कलर में, एक फ्री फायर गेम का कोड है, कुछ यूज़र मैनुअल मिल जाते हैं इसके साथ। बाकी दोस्तों वाइट कलर में डेटा केबल दी गई है जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों सही है, और इसके साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है रियलमी की तरह। तो दोनों के साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, इसकी भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन दोस्तों फ़र्क ये है इसके साथ आपको 33 वॉट का चार्जर दिया गया है, 33 वॉट का। तो दोस्तों चार्जर आपको और ज़्यादा फास्ट मिल जाता है इन्फिनिक्स के Note 11 के साथ, और इसकी कीमत भी 2000 कम है। कवर भी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, वैसे डेटा केबल की बिल्ड क्वालिटी भी और ज़्यादा बेटर है। तो क्लियरली बॉक्स के अंदर आपको कंटेंट्स जो हैं दोस्तों सामान आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है इन्फिनिक्स के साथ, वो भी कम रेट में। इस चीज़ में Note 11 ज़्यादा बढ़िया है। चलिए डिज़ाइन की बात करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों Realme 8i के अंदर आपको डिज़ाइन जो है कुछ इस तरीके से दिया गया है। लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे काफ़ी अच्छी लगती है, लेकिन इस पर स्क्रैचेस आसानी से आ जाएंगे और इसका डिज़ाइन साइडों से कर्व्ड है तो ग्रिप करने में काफ़ी बढ़िया लगता है। दूसरी तरफ दोस्तों Note 11 का डिज़ाइन आपको साइडों से स्क्वायर शेप में मिलता है, कर्व्ड नहीं है। इसी के साथ ये मैट फिनिश में है तो इस पर स्क्रैचेस जो है आसानी से नहीं आएंगे। क्वालिटी डिज़ाइन की इन्फिनिक्स के Note 11 की ज़्यादा बेटर है। कैमरे का डिज़ाइन आपको Realme 8i में कुछ इस तरीके से दिया गया है, तीन कैमरे हैं इसमें। बाकी दोस्तों परफॉर्मेंस हम अभी देखेंगे कौन सा बेटर है। इन्फिनिक्स के अंदर भी आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, डिज़ाइन कुछ इस तरीके से है।
बाकी दोस्तों डिज़ाइन को लेकर मैं आपसे ये कहूँगा, देखिए Realme 8i में जो है बहुत ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन है, देखने में बढ़िया लग रहा है, लेकिन इस पर स्क्रैचेस आसानी से आ जाएंगे। दूसरी तरफ दोस्तों इन्फिनिक्स के Note 11 का डिज़ाइन देखने में तो अच्छा है, लेकिन क्वालिटी भी बेटर दी गई है। अगर हम लुक वाइज वैसे देखें तो Realme 8i का डिज़ाइन बेटर है और क्वालिटी अगर हम देखें दोस्तों डिज़ाइन की क्वालिटी, स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको नहीं चाहिए तो दोस्तों आप इन्फिनिक्स का Note 11 आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, क्वालिटी में यही ज़्यादा बेटर है। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले की बात करें तो Realme 8i के अंदर आपको 6.6 इंचज़ की डिस्प्ले दी गई है, साढ़े छः इंच से थोड़ी सी ज़्यादा। Note 11 के अंदर आपको दोस्तों 6.7 इंचज़ की डिस्प्ले दी गई है। इसके अंदर आपको हल्की सी और बड़ी डिस्प्ले मिल जाती है Realme 8i से, लेकिन दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी का फ़र्क है, क्वालिटी सबसे इंपॉर्टेंट है, साइज़ इतना मैटर नहीं करता। 8i के अंदर आपको IPS display दी गई है, लेकिन Note 11 के अंदर आपको AMOLED display दी गई है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी आपको Note 11 के अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है। बाकी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स को जब आप यूज़ करते हैं, ऐसे स्वाइप अप एंड डाउन करते हैं, तो दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में आपको बहुत ज़्यादा स्मूथनेस देखने को मिलती है 8i के अंदर। ये फ़ोन यूज़ करने में बहुत ज़्यादा स्मूथ लगता है क्योंकि इसके डिस्प्ले के अंदर 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। तो ये खूबी आपको इसके अंदर बहुत बढ़िया दी गई है, जो कि आपको इन्फिनिक्स के Note 11 के अंदर नहीं मिलती। इसके अंदर नॉर्मल आपको 60 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो यूज़ करने में जो ज़्यादा स्मूथ है इन दोनों में दोस्तों वो आपको Realme 8i मिलता है। बाकी आप क्वालिटी भी देख लेते हैं करीब से दोनों की, मैं आपको दिखा देता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो डिज़ाइन में दोस्तों 8i बढ़िया है, डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है इसका ज़्यादा बढ़िया है, पंचहोल कैमरे वाला नॉच वाला डिज़ाइन मिलता है Note 11 के अंदर। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की अगर आप क्वालिटी देखेंगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, कलर्स और ब्राइटनेस, वो आपको Note 11 के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया मिलती है। तो दोस्तों डिस्प्ले के डिज़ाइन के अंदर 8i better है और इसके अंदर आपको दोस्तों 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, ये इसकी खूबी है। और डिस्प्ले के बढ़िया कलर्स और ब्राइटनेस ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको Note 11 के अंदर बेटर मिलती है। वैसे ओवरऑल देखा जाए तो मुझे डिस्प्ले में Note 11 अच्छा लगा क्योंकि कलर्स बहुत बढ़िया हैं इसके डिस्प्ले के। लेफ्ट साइड से देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं इन दोनों में। और ये दोनों फ़ोन्स 4G हैं, 5G नहीं है दोस्तों। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है बिल्कुल सेम जगह पर। टाइप सी पोर्ट है दोनों में। राइट साइड पर फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है वो दोस्तों दोनों में पावर के बटन के अंदर दिया गया है साइड में। वॉल्यूम के बटन 8i में लेफ्ट साइड पर हैं, Note 11 में राइट साइड पर। ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो दोनों के अंदर प्लेन डिज़ाइन है। नॉइस कैंसिलेशन माइक होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। अब दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। दोनों के अंदर आपको four G B sixty four G B मिलती है दोस्तों। तो रैम और स्टोरेज को लेकर दोनों एक जैसे हैं, लेकिन इन्फिनिक्स का Note 11 और ज़्यादा बढ़िया है क्योंकि इसकी कीमत 2000 कम है 8i से और इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज 8i के बराबर दी गई है। दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का 11 वर्जन मिलता है, इस चीज़ में भी दोनों बढ़िया हैं। बाकी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स को फिंगरप्रिंट स्कैनर चेक करके देखते हैं कौन सा फास्ट है। तो 8i की स्पीड ज़रा आप देखिए, ये मैंने क्लिक किया अनलॉक हो गया, ये मैंने क्लिक किया दोस्तों जैसे ही टच किया अनलॉक हो जाता है। और फेस अनलॉक भी आप देख सकते हैं इसका काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। चलिए अब इन्फिनिक्स के Note 11 को देखते हैं। तो दोस्तों जैसे मैंने टच किया ये इतना टाइम लेता है अनलॉक होने में। ये टच किया मैंने, इतना टाइम लिया। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो स्पीड मिलती है इन दोनों के कंपैरिजन में फेस अनलॉक और दोस्तों इसी के साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर की, वो आपको ज़्यादा फास्ट दी गई है Realme 8i के अंदर। फिंगरप्रिंट स्कैनर और दोस्तों फेस अनलॉक को लेकर 8i ज़्यादा बेटर है रियलमी का, इन्फिनिक्स के Note 11 से इसमें ज़्यादा फास्ट है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों को रीस्टार्ट करके देखते हैं कौन सा मोबाइल ज़्यादा टाइम लगाता है। देखिए 8i के अंदर आपको मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स प्रोसेसर दिया गया है और इन्फिनिक्स के Note 11 के अंदर आपको मीडियाटेक का जी एटी एट। तो दोस्तों परफॉर्मेंस को लेकर वैसे प्रोसेसर तो आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है 8i के अंदर। हैवी यूज़र अगर आप हैं, जैसे आपको गेम वगैरह खेलने हैं, तो इन दोनों के अंदर आपको दिक्कत तो नहीं होगी। लेकिन दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस ही बढ़िया चाहिए, आपके लिए बिल्कुल भी दिक्कत नहीं चाहिए आपको परफॉर्मेंस को लेकर, तो इन दोनों में से कोई एक चूज़ करना है तो 8i बढ़िया है। इसके अंदर आपको प्रोसेसर और ज़्यादा बढ़िया मिलता है, परफॉर्मेंस को लेकर ये ज़्यादा अच्छा है, गेम वगैरह खेलने के लिए यही ज़्यादा बेटर है इन दोनों में। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा आपको। लेकिन Note 11 ज़्यादा बेटर है, एमोलेड डिस्प्ले है इसके अंदर और चार्जर भी ज़्यादा फास्ट है इसके साथ, रेट भी कम है। बाकी दोस्तों रीस्टार्ट टेस्ट के अंदर वैसे दोनों एक जैसे रहे, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा बेटर रहा Realme 8i। Apps इसके अंदर पहले लोड हो गई। कुछ एप्लीकेशंस ओपन करके देखते हैं, तो जैसे मैंने डायलर ओपन किया आप देख सकते हैं 8i winner रहा इस चीज़ को लेकर। मैसेजेस ओपन करके देखते हैं दोस्तों, तो दोनों में एक साथ ओपन हो गए। गूगल क्रोम को ओपन कर लेते हैं, तो दोस्तों ये भी एप्लीकेशन पहले ओपन हुई है 8i के अंदर। कैमरा ओपन करके देखते हैं, थोड़ा सा Note 11 में पहले ओपन हुआ। लेकिन दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो परफॉर्मेंस में इन दोनों मोबाइल्स में 8i बहुत बढ़िया है। तो स्पीड आपको बढ़िया चाहिए, हैंग होने की दिक्कत और कम चाहिए तो 8i better है। इसके अलावा दोस्तों कैमरा दोनों के अंदर आपको 50 एम पी का दिया गया है, मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का। कैमरे की जो दोस्तों परफॉर्मेंस है वो वैसे मुझे ज़्यादा बेटर लगी इन्फिनिक्स के Note 11 के अंदर। इसके फ़ोटोज़ के जो कलर्स हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं, एमोलेड डिस्प्ले है दोस्तों तो कलर्स और ज़्यादा अच्छे लगते हैं। कैमरे को लेकर वैसे दोनों में दिक्कत आपको नहीं होगी, लेकिन वैसे दोस्तों अगर एक ही चूज़ करना हो तो इन्फिनिक्स का Note 11 मुझे ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। ज़्यादा अच्छा कैमरा आपको मिल जाता है इन्फिनिक्स के Note 11 के अंदर Realme 8i के कंपैरिजन में। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ इन दोनों के अंदर हैं। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। देखिए दोनों में अपनी अपनी खूबी है। अब आप डिसाइड ये कर लीजिए दोस्तों सबसे पहले कि आपको जो बेहतर चीज़ चाहिए वो किसके अंदर बढ़िया है। अगर आपको दोस्तों 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट चाहिए, गेम वगैरह आपको खेलने हैं तो 8i बढ़िया है आपके लिए। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको लुक वाइज डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो भी 8i आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो भी 8i खरीदिएगा, इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया मिलता है। ये तीन खूबियाँ इसके अंदर बहुत अच्छी हैं, देखने में डिज़ाइन बढ़िया, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट और बढ़िया प्रोसेसर। लेकिन दोस्तों Note 11 के अंदर भी आपको अपनी जगह बहुत बढ़िया खूबी दी गई है। एक तो आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, डिस्प्ले की क्वालिटी आपको बढ़िया चाहिए तो आप इसे खरीदिएगा।
एमोलेड डिस्प्ले है इसके अंदर, डिज़ाइन की क्वालिटी आपको अच्छी चाहिए तो Note 11 बेटर है, कैमरा आपको ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो Note 11 अच्छा रहेगा आपके लिए। और दोस्तों आपको बैटरी बढ़िया चाहिए तो Note 11 ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि इसके साथ आपको चार्जर ज़्यादा फास्ट दिया गया है, कीमत भी कम है, बैटरी बैकअप भी इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा एमोलेड डिस्प्ले की वजह से। तो तीन खूबियाँ हैं 8i के अंदर, लुक वाइज डिज़ाइन बढ़िया है देखने में, इसमें स्पीड बहुत बढ़िया मिलती है, परफॉर्मेंस बढ़िया मिलती है, और तीसरा इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, यूज़ करने में बहुत अच्छा लगता है ये। दूसरी तरफ दोस्तों चार खूबियाँ हैं Note 11 के अंदर, एक तो डिज़ाइन की क्वालिटी बढ़िया है, दूसरा कैमरा अच्छा है, तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले की क्वालिटी बढ़िया है, और चौथा इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी दी गई है, ज़्यादा बढ़िया चार्जर के साथ, और इसकी कीमत भी कम है। तो थोड़ा सा वैसे ज़्यादा दोस्तों रेट के हिसाब से देखा जाए तो Note 11 ही बेटर है, क्योंकि खूबियाँ भी ज़्यादा अच्छी हैं और कीमत भी कम है। फिर भी दोस्तों अगर आपको 8i की खूबियाँ पसंद आई, आपको ज़रूरत की चीज़ इसमें लगती हैं तो आप इसे खरीदिएगा। अब दोस्तों आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन्फिनिक्स पसंद आया या फिर रियलमी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे दोनों कंपनीज परफॉर्म बहुत बढ़िया कर रही हैं आजकल मार्केट के अंदर, क्वालिटी वाइज प्रोडक्ट बहुत अच्छे लॉन्च हो रहे हैं। बाकी दोस्तों कुछ भी हो, कंपटीशन की वजह से फ़ायदा तो हमारा ही है, आपको बढ़िया बढ़िया फ़ोन्स मिलेंगे कंपटीशन की वजह से। बाकी दोस्तों आपको पसंद कौन सा आया नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए रेड बटन दबा के, ताकि नई वीडियोस भी आप तक पहुंचती रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर कर दिएगा अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।